नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। आज है 4 अगस्त 2023, तो चलिए जानते हैं 15 बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, शिक्षक भर्ती की परीक्षा में बायोमेट्रिक हाजिरी बनेगी, शेड्यूल जल्द। बिहार लोक सेवा आयोग शिक्षक नियुक्ति परीक्षा की तैयारियों में जुट गया है। परीक्षा में किसी तरह की गड़बड़ी नहीं हो और कोई फर्जी परीक्षार्थी नहीं बैठ सके, इसके लिए अभ्यर्थियों की बायोमेट्रिक उपस्थिति ली जाएगी। परीक्षा में किसी तरह की गड़बड़ी करने वाले छात्रों को सीधे जेल भेजा जाएगा और आगे बिहार की परीक्षाओं से पांच साल तक के लिए वंचित कर दिया जाएगा। सभी केंद्रों पर जैमर लगाए जाएंगे। सभी डीएम को अच्छे परीक्षा केंद्रों का चयन करने का निर्देश दिया गया है ताकि कहीं भी किसी तरह की धांधली नहीं हो सके। परीक्षा दो पालियों में होगी। परीक्षा पहले दिन 24 अगस्त को हिंदी व सामान्य अध्ययन की संयुक्त परीक्षा दो पालियों में होगी। कुल आठ लाख पंद्रह हजार अभ्यर्थी शामिल होंगे। इसके अलावा 25 से 27 तक अलग अलग परीक्षाएं होगी। आयोग की ओर से परीक्षा का शेड्यूल जल्द जारी किया जाएगा। रेलवे में दो दशमलव छह तीन लाख पद खाली, रेल मंत्री ने दिया पदवार ब्यौरा। सरकार ने बुधवार को लोकसभा को बताया कि भारतीय रेलवे में अभी गैजेटेड और नॉन गैजेटेड संवर्ग के दो लाख तिरसठ हजार नौ सौ तेरह पद खाली है तथा रिक्तियों को भरा जाना एक लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। लोकसभा में कनिमोई करुणानिधि, एम सेल्वराज, कौशलेंद्र कुमार, पी आर नट, नटराजन और हिबी ईडन के प्रश्न के लिखित उत्तर में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने ये जानकारी दी। सदस्यों ने पूछा था कि क्या सरकार को भारतीय रेल में कर्मचारियों की भारी कमी की जानकारी है। उन्हें रिक्त पदों का ब्यौरा भी मांगा था। रेल मंत्री अश्विनी चौबे द्वारा लोकसभा में पेश आंकड़ों के अनुसार रेलवे के 1 जुलाई 2023 की स्थिति के अनुसार गैजेटेड संवर्ग के 2680 पद और नॉन गैजेटेड संवर्ग के दो लाख इकसठ हजार दो सौ तैंतीस पद रिक्त है। उन्होंने बताया कि हाल ही में लगभग दो दशमलव तीन सात करोड़ उम्मीदवारों की कंप्यूटर आधारित परीक्षा आयोजित करके एक लाख उनचालीस हजार पचास उम्मीदवारों को पैनलबद्ध करने के लिए एक बृहद पर भर्ती परीक्षा पूरी की है। वैष्णव ने बताया कि 1 अप्रैल 2022 से 30 जून 2023 की अवधि में अवधि के दौरान ग्रुप सी के विभिन्न पदों के तहत एक लाख छत्तीस हजार सात सौ तिहत्तर उम्मीदवारों को पैनलबद्ध किया गया है, जिसमें संरक्षा श्रेणी के एक लाख ग्यारह हजार सात सौ अट्ठाईस पद शामिल है। बिहार के इस कॉलेज को एनएएसी से मिली है टॉप रैंकिंग, बना राज्य का पहला महाविद्यालय। पटना के एएन कॉलेज को मूल्यांकन के बाद राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यापन परीक्षा की ओर से ए प्लस ग्रेड दिया है। बुधवार को कॉलेज को तीन दशमलव तीन छह सीजीपीए पॉइंट मिले हैं। कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर प्रवीण कुमार के अनुसार ए प्लस का दर्जा प्राप्त करने वाला बिहार का पहला कॉलेज है। इस रैंक के बाद डिम्स यूनिवर्सिटी बनने की ओर से अग्रसर हो गया है। इससे लगातार तीसरी बार ए ग्रेड मिला है। कॉलेज अपनी सीजीपीए स्कोर को तीन दशमलव दो छह से बढ़ाकर तीन दशमलव तीन छह तक पहुंचाने में सफल रहा है और यही वजह है कि वो ए ग्रेड से ए प्लस ग्रेड में आ गया। कॉलेज की पिछली ग्रेड की वैधता 29 अक्टूबर 2022 को खत्म हो गई थी और उससे तुरंत नई मान्यता के लिए आवेदन किया था। बिहार में अभी मेहरबान रहेगा मानसून, इन जिलों में वज्रपात और बारिश का अलर्ट। बिहार में मानसून की सक्रियता बढ़ने से लोगों को राहत मिली है। इस वजह से बारिश की कमी का ग्राफ 48 से घटकर सामान्य से 45 पर आ गया है। अभी मानसून ट्रफ गया से होकर गुजर रहा है। साथ ही एक गहरा अवदाब बंगाल की खाड़ी क्षेत्र की ओर बना है, जिसके संयुक्त प्रभाव से अभी दो चार दिनों तक बारिश की गतिविधियां सूबे में बनी रहेगी। उत्तर पश्चिमी बिहार, दक्षिण पश्चिमी बिहार और दक्षिण पूर्व बिहार में वज्रपात और मेघ गर्जन का येलो अलर्ट है। मौसम विभाग ने गुरुवार को राज्य भर में अधिकतम हवा की रफ्तार 40 किमी प्रति घंटे रहने के आसार जताए हैं। साथ ही 19 जिलों में एक दो जगहों पर आंशिक बारिश के आसार जताए हैं। दक्षिण बिहार में बारिश का विस्तार उत्तर बिहार की अपेक्षा अधिक रहेगी। इन जिलों में वज्रपात का अलर्ट। पटना में मौसम केंद्र के अगले 24 घंटे के लिए पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, बक्सर, भोजपुर, अरवल, रोहतास, कैमूर, औरंगाबाद, खगड़िया, भागलपुर, जमुई और बांका जिले में एक दो जगहों पर ठनका गिरने की चेतावनी की है। सात अगस्त तक राज्य के विभिन्न हिस्सों में वज्रपात के आसार बने रहेंगे। बिहार में बिजली दरें एक समान करने की तैयारी, जानिए कब लागू होगी नई व्यवस्था। देखिए, बिहार में बिजली दर का स्लैब खत्म होगा। आने वाले दिनों में घरेलू व गैर घरेलू श्रेणी के उपभोक्ताओं के लिए एक ही स्लैब होगा, यानी चाहे जितनी भी बिजली का उपयोग करे, बिजली दर एक समान ही होगी। अभी कंपनी अलग अलग स्लैब के आधार पर बिजली बिल की वसूली करती है। एक समय पांच दर्जन से अधिक स्लैब बने थे। राज्य में पहले चार से अधिक स्लैब हुआ करते थे। एक से सौ यूनिट, एक सौ एक से दो सौ, दो सौ एक से तीन सौ और तीन सौ एक यूनिट से अधिक का स्लैब था। लेकिन धीरे धीरे कंपनी ने इन स्लैबों को समाप्त कर दिया। कंपनी ने साल दर साल इसमें कटौती की और अभी सभी श्रेणी को मिलाकर बमुश्किल दो दर्जन स्लैब ही है। घरेलू उपभोक्ताओं में देखें तो ग्रामीण इलाकों में दो स्लैब है। पहला स्लैब एक से पचास तो दूसरा पचास यूनिट से अधिक का है, जबकि शहरी क्षेत्र में भी मात्र दो ही स्लैब है। शहरी क्षेत्र में पहला स्लैब एक से सौ यूनिट तो दूसरा स्लैब सौ यूनिट से अधिक है। इससे कम करते हुए मात्र एक ही स्लैब करने की तैयारी चल रही है।
बिहार में जातिगत गणना का मामला फिर सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, पटना एचसी के फैसले को चुनौती। बिहार में हो रही जातिगत जनगणना का मुद्दा एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। जी हां, शीर्ष अदालत ने इसे लेकर एक याचिका दायर की है। इसमें पटना हाईकोर्ट के 1 अगस्त के फैसले को चुनौती दी गई है। हाईकोर्ट ने मंगलवार को जातिगत जनगणना को सही ठहराते हुए उसके खिलाफ दायर सभी याचिकाओं को खारिज कर दिया था। अब इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई गई है। हालांकि नीतीश सरकार ने पहले ही कैविएट दाखिल कर सुप्रीम कोर्ट से कहा कि उसका पक्ष जाने बिना कोई आदेश न दिया जाए। जानकारी के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में गुरुवार को जातीय जनगणना पर पटना हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ एसएलपी दायर की गई। वकील तानाश्री ने आवेदन अखिलेश कुमार की ओर से यह अर्जी शीर्ष अदालत में लगाई। एक दिन पहले बुधवार को सुप्रीम कोर्ट में नीतीश सरकार की ओर से कैविएट दायर किया गया था। इसमें सरकार की ओर से कहा गया था कि अगर जातिगत गणना पर रोक लगाने की मांग वाली कोई याचिका सुप्रीम कोर्ट में दायर हो तो बिना सरकार के पक्ष जाने बिना आदेश नहीं दिया जाए। दशहरा, दीपावली और छठ पर टिकट के लिए होगी मारामारी। बिहार की ट्रेनों में अभी से वेटिंग। अक्टूबर से त्योहार का मौसम शुरू हो जाएगा। अक्टूबर के अंतिम में दशहरा है तो नवंबर में दीपावली और लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा। इसे लेकर अभी से ही बिहार से दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु जाने वाले ट्रेनों की टिकटें बुक होनी शुरू हो गई है। यही नहीं, अक्टूबर में महानगरों एवं अन्य राज्यों से बिहार आने वाली ट्रेनों में भी लंबी वेटिंग है, जबकि नवंबर में यहां से अन्य राज्यों में जाने के लिए टिकट नहीं मिल रहे हैं। अक्टूबर के दूसरे हफ्ते से दुर्गा पूजा की शुरुआत होगी। इसे लेकर आनंद विहार से भागलपुर आने वाले डाउन एक दो तीन छः आठ आनंद विहार भागलपुर विक्रमशिला एक्सप्रेस में बारह से बाईस अक्टूबर तक स्लीपर क्लास में वेटिंग है। इसके बाद एक से अठारह नवंबर तक लंबी वेटिंग है। यही हालत नई दिल्ली से भागलपुर होते हुए डिब्रूगढ़ जाने वाली ब्रह्मपुत्र एक्सप्रेस की भी है। डाउन ट्रेनों में भी अक्टूबर से नवंबर तक लंबी वेटिंग लिस्ट है। यूपी और नेपाल की बारिश से बिहार की नदियों में उफान, जानिए गंगा कोसी समेत अन्य प्रमुख नदियों का हाल। देखिए, बिहार में मानसून की वापसी के बाद बारिश अभी जोरदार नहीं हो रही है, लेकिन नदियों का जो जलस्तर है वो लगातार बढ़ और घट रहा है। कई इलाकों में बाढ़ तो कई जगह कटाव को लेकर समस्या बढ़ गई है। नेपाल में बारिश से कोसी क्षेत्र में गांवों में पानी फैलने लगा है, पशुपालकों की समस्या बढ़ने लगी है। वहीं सीमांचल क्षेत्रों में गंगा, कोसी, बरंडी व कारी कोसी नदी में उफान जारी है। यूपी में हो रही बारिश के कारण गंगा का जलस्तर बढ़ रहा है।
बीपीएससी शिक्षक भर्ती की अगस्त में परीक्षा, आठ लाख अभ्यर्थियों ने किया रजिस्ट्रेशन, जाने कब जारी होगा एडमिट कार्ड। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से एक लाख सत्तर हजार शिक्षकों की नियमित बहाली होने वाली है। बिहार शिक्षक भर्ती के लिए आयोजित होने वाली परीक्षा 24 अगस्त 2023 से शुरू होने वाली है। इसके लिए अभ्यर्थी तैयारी में जुट गए हैं। साथ ही ये लंबे समय से परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं। इसके अलावा अभ्यर्थियों को अपने एडमिट कार्ड का भी इंतजार है। एडमिट कार्ड को लेकर फिलहाल तारीखों का ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन उम्मीद जताई जा रही है कि अगस्त के पहले सप्ताह यानी इस सप्ताह या दूसरे सप्ताह में एडमिट कार्ड जारी कर दिया जा सकता है। बिहार में कक्षा नौ से बारहवीं तक अब हर महीने परीक्षा देंगे छात्र, एग्जाम की तारीख भी कर दी गई जारी। बिहार में शिक्षा विभाग ने प्लस टू कक्षाओं यानी कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के लिए नियमित तौर पर मासिक परीक्षा कराने का फैसला लिया है। इसके लिए प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिकाएं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति उपलब्ध कराएगा। इस पर होने वाले व्यय का भुगतान शिक्षा विभाग करेगा। पहली बार लिए गए इस तरह के बड़े फैसले को लेकर शिक्षा विभाग ने गाइडलाइन जारी करते हुए सितंबर और उससे अगले माह की परीक्षा के लिए शेड्यूल भी जारी कर दिया है। सत्र 2023-24 में सितंबर से मासिक परीक्षा सत्र की शुरुआत के पहले माह से ही शुरू हो जाएगी। शिक्षा विभाग के इस फैसले से प्रदेश के 9000 से अधिक प्लस टू स्कूलों के लिए एक साथ समय पर मासिक, त्रैमासिक और अर्धवार्षिक परीक्षाएं हो सकेगी। प्रश्न पत्रों का स्तर और उनका पैटर्न भी पूरे प्रदेश के स्कूलों में एक समान हो जाएगा। हालांकि उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन की जिम्मेदारी स्कूल की जिम्मेदारी हो रहेगी। राज्य में अब नहीं मान्य होगा सरपंच या ग्राम कचहरी से बनाई गई वंशावली, सभी डीएम को भेजा गया पत्र। बिहार के लोगों के लिए काफी काम की खबर है ये। राज्य में अब ग्राम कचहरी या सरपंच से बनाई गई वंशावली मान्य नहीं होगा। बिहार सरकार ने साफ तौर पर कहा है कि अब सरपंच या ग्राम कचहरी द्वारा किसी व्यक्ति की मंगाई गई वंश बनाई गई वंशावली मान्य नहीं होगी। इस संबंध में पंचायती राज विभाग ने सभी डीएम को पत्र जारी कर, कर दिया है। इस पत्र में साफ निर्देशित किया गया है कि सुबह में जहां कहीं ग्राम कचहरी और सरपंच द्वारा वंशावली बन रही है उस पर तत्काल रोक लगाया जाए। पहले से अधिक हाईटेक हुआ बिहार, पहली अगस्त में दिखेंगे ये बड़े बदलाव। हर महीने की पहली तारीख को कुछ ना कुछ बड़े बदलाव देखने को मिलते हैं। इसी कड़ी में अब बिहार भी आज से पहले से अधिक हाईटेक नजर आएगा। राज्य में आज से चार बड़े बदलाव नजर आने वाले हैं, जिसमें शिक्षा विभाग से लेकर नगर निगम तक का बड़ा फैसला शामिल है। दरअसल राज्य में आज से राजधानी पटना में तरह से बारह जिलों में ई चालान की ई चालान की व्यवस्था शुरू की जाएगी। इसके अलावा शिक्षा विभाग के सारे कामकाज पेपरलेस हो जाएंगे। वहीं राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में कल से लेकर 15 अगस्त तक बायोमेट्रिक हाजिरी लगेगी। इसके साथ ही साथ इस महीने के दूसरे सप्ताह में शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव के के पाठक राज्य के सभी विश्वविद्यालय के कुलपति के साथ सीधा संवाद करेंगे। वहीं अब राजधानी में सड़क पर कचरा फेंकने वालों की तस्वीर शहर के प्रमुख चौक चौराहों पर लगाई जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार अगस्त माह में पटना, मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ और भागलपुर सहित 12 जिलों में मैनुअल ट्रैफिक चालान बंद हो जाएंगे। इन चाला इन जिलों में सिर्फ ऑटोमेटिक या फिर इलेक्ट्रॉनिक हैंड हेल्ड डिवाइस से ही चालान काटे जाएंगे। इस मशीन में ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन को कैमरे में खींचकर बाहर नंबर या डीएल की एंट्री के बाद अपराध का सिलेक्शन करते ई चालान निर्गत हो जाता तो दोबारा अपराध करने की स्थिति में अलार्म करता है, जिससे डीएल सस्पेंशन की कार्रवाई हो पाती है। बिहार के 16 जिलों में बारिश का अलर्ट। पटना, बगहा, समस्तीपुर और भागलपुर में होगी भारी बारिश। बिहार में पिछले दो तीन दिनों से मानसून एक्टिव है। गुरुवार सुबह पटना, बगहा, समस्तीपुर और भागलपुर में बारिश हुई। इससे लोगों को गर्मी से राहत मिला है। मौसम विभाग ने आज बिहार के 16 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सीवान, सारण, बक्सर, भोजपुर, अरवल, रोहतास, औरंगाबाद, अररिया, भागलपुर, मुंगेर, बांका और जमुई में आज बारिश की संभावना है। वहीं विभाग ने इस दौरान राज्य भर के 20 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने के भी आसार जताए हैं। पटना में अब नया स्टैंड फुलवाड़ी, यहां से आठ सीएनजी और 25 इलेक्ट्रिक सिटी बसों का परिचालन होने लगे होगा। फुलवाड़ी स्थित नवनिर्मित डीटीओ कार्यालय से सिटी बसें चलने लगी है। फिलहाल 33 बसों का परिचालन हो रहा है। इसमें आठ सीएनजी और 25 इलेक्ट्रिक बसें हैं। सीएनजी बसें फुलवाड़ी से गांधी मैदान के बीच रूट नंबर एक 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 ए पर चल रही है। प्रति व्यक्ति किराया अठारह रुपये है। इलेक्ट्रिक बसें फुलवाड़ी से गांधी मैदान, दानापुर, बिहटा आदि रूटों पर चल रही है। वहां से बिहार शरीफ और मुजफ्फरपुर के लिए भी इलेक्ट्रिक बसें चलने लगी है। 20 अगस्त से 15 और सीएनजी बसें को का परिचालन शुरू किया जाएगा। दरअसल गांधी मैदान के पास स्थित बांकीपुर बस डिपो की जमीन पर्यटन विभाग को स्थानांतरित हो चुकी है। पर्यटन विभाग यहां फाइव स्टार होटल बनाएगा। इसी वजह से यहां से बसों को फुलवारी और बैरिया बस टर्मिनल शिफ्ट किया जा रहा है।